एक गाओं की स्कूल मास्टर की बेटी मार्जोरी सैक्स का जन्म 11 मैं 1905 को इंगलेम के एक स्योकसायर मेक्सबूर में हुआ था 1234 रूची से लाब उठाते हुए सैक्स ने 1923 में नहवं कोलेज केमरीज में कोलेज के अध्येंग की सरूवात की वह 1928 में 23 की एक युवा महिला के रूप में मदरास अब चेन्ने के लिए आई जहां वह एक स्थानिय स्कूल में एक सिक्सक की नोकरी कर सके वह को महात्मा गांधी और रविंदरन टैगर द्वारा परिकल्पना की गई नहीं सिक्सा के कारण समर्पित कर दिया उसने भारत में अपने जीवन का बड़ा हिसा बिताया 1945 में गांधी ने सेक्सक को नई तालिग नई सिक्सा पर काम करने वाली अपनी टीम में सामिल होने के लिए आमंदरित किया और बाद में सेवग्रम में गांधी के मूल सिक्सा कारेक्रम का प्रिंसीपल बन गए और 1950 में एक भारतिय नागरिक बन गए उन्होंने महात्मा गांधी टेगर और विनुबा भावे जैसे भारतियों के साथ काम किया उसने बंगाली और तमिल से अंग्रेजी में कई कामों का अनुवाद किया है एक बिमारी के बाद 85 सल की उम्रह में सैक्स 1991 से इंग्लेंड के ब्रकिंदर सौयर में एक स्केकर आविश्य घर्म से भारत में स्वर्थ मोर गए जहां वो सतर अगस्त 1995 में को अपनी नूति तक बनी रही